कि यहां पर हमने इंटिकेशन का एक क्वेस्टन लिया है जो कि है टैन पावर फोर रूट एक्स और यहां पर सेक स्क्वार रूट एक्स डिवाइड बाई एक स्क्वार पर समकलन करना है अगर इसमें हम रूट एक्स को अगर यहां पर T मानते हैं तो रूट एक्स का जो आओकलन होगा न मुद में खूर में जो वन बाई 2 है उससे एक मालेश होगा न एंग account is equal to होगा dt upon में dx ठीक यह समझ पाया होगे यहाँ पर हमने formula कौन से लगाया है d by dx of x power n is equal to n x की power n minus 1 तो यहाँ पर जो x है यहाँ दी by dx of x और उस पर root लगा है root का मतलब 1 by 2 होता है तो देखो अगर इस वाले को हम इस पर रखें तो पहले तो 1 by 2 आएगा n देखो तो 1 by 2 आगे और 1 by 2 में क्या होगा 1 minus हो जाएगा तो यह हमने यहाँ पर किया है अब इसको solve करें तो 1 by 2 और x की power में अगर 1 by 2 से 1 minus कर रहे हैं तो माइनस का 1 by 2 आएगा is equal to dt upon dx और यह 1 by 2 माइनस का इसको नीचे कर देगा तो यह रहेगा 1 by 2 और नीचे आएगा plus का 1 by 2 होगा और x की power 1 by 2 को ही root कहते हैं तो root x लिख देते हैं और is equal to dt upon dx अब dx को इधर ले चलते हैं 2 को इधर लाते हैं तो यह बनेगा dx upon me root x is equal to 2 dt ठेक तो यानि अब अगर देखें question में तो dx upon me root x dx upon root x यहाँ भी है यह बनेगा 2 dt और जहाँ पर हमने root x है वहाँ पर t माना गा तो t रखेंगे अब अगर हम यह dx upon root x is equal to 2 dt और जहाँ पर root x है वहाँ पर t put करें तो यह question हो जाएगा उपर से देखो यहाँ पर 10 power 4 वह ऐसे रहा 10 उसकी power 4 root x है तो root x पराबर t माना गया है t रख दिये और यहाँ पर है और root x है तो t रहे और यहाँ पर dx upon root x यह बन जाएगा 2 dt तो यहाँ पर 2 dt ठीक अब यहाँ देखें तो इनमें 2 constant बाहर कर दे तो जब 2 बाहर आएगा तो integration करना पड़ेगा हमें 10 power 4 t और into में sec square t dt ठीक अब यहाँ पर फिर से हमें कुछ मानना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर जो 10 t है उसी का आउकलन बगल में दिया है 10 t का जब आउकलन करते हैं t के सापेज तो sec square t आजाएगा ठीक तो यहाँ फिर से 10 t को कुछ मानना पड़ेगा तो अब की बार यहाँ लेट कर लेते हैं 10 10 t को यहाँ हम a मानन लेते हैं तो इसका जब हम आउकलन करेंगे तो 10 t का आगर t के सापेज आउकलन करें तो यह आजाएगा sec square t और इधर a का भी d a upon में dt t के सापेज एक आउकलन यह होगा अब यह इधर जाएगा तो यहाँ से sec square t और dt यहाँ जाएगा तो dt is equal to d a ठीक आप जहाँ पे sec square t dt है उसकी जगे पर हमें d a रखना है जहाँ पे 10 t है वहाँ पे रखना है तो ऊपर रख सकते हैं तो 2 ऐसे रहा और 10 जहाँ था वहाँ र जाएगा d a d a ठीक आप देखों यहाँ a power 4 है और a के सापेज समाकलन भी करना है तो यहाँ पे 2 और power एक बढ़ जाएगा a power हो जाएगा 5 और उसी से divide भी हो जाएगा plus का c constant तो 2 इंटू और यहाँ पे a a की value है tan t tan अब पावर में 5 है तो पावर भी लगा देते हैं divide by 5 plus c अब जोगी question में तो t था नहीं x था न तो x यहाँ पे जो t था वो भी हटाना पड़ेगा t is equal to root x है तो final में जो इसका answer आएगा वो 2 और 10 power 5 t की जगे पे root x हो गया और divide by 5 यह रहेगा plus का c ठीक है यह answer बनेगा इसका